हेलो एवरीवन, आज का हमारा पाठ एक फूल की चाह और आज इसके प्रश्नोत्तर कर रहे हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर कर रहे हैं। यहाँ पर पहला प्रश्न आ रहा है कि महामारी अपना प्रचंड रूप किस प्रकार से दिखा रही थी? तो उत्तर लिख लीजिए, बस्ती में महामारी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही थी। यहाँ कई बच्चे इसका शिकार हो चुके थे। जिन माताओं के बच्चे अभी इसका शिकार हुए थे उनका रो रो कर बुरा हाल था। उनके गले से क्षीण आवाज़ निकल रही थी, यानी दुख भरी धीमी आवाज़ निकल रही थी। उस क्षीण आवाज़ में हाहाकार मचाता उनका अपार दुख था। आवाज़ तो धीमी थी लेकिन दुख बहुत ज़्यादा था। महामारी के इस प्रचंड रूप में चारों ओर करुण क्रंदन सुनाई दे रहा था, यानी कि बहुत दुख भरी आवाज़ में लोग रो रहे थे, वो सब दिखाई सुनाई दे रहा था। दूसरा प्रश्न आता है, पिता सुखिया को कहाँ जाने से रोकता था और क्यों? पिता सुखिया को बाहर जाकर खेलने से मना करता था क्योंकि उसकी बस्ती में महामारी अपने प्रचंड रूप में हाहाकार मचा रही थी। इस महामारी की चपेट में कई बच्चे आ चुके थे। सुखिया अपनी बच्ची से बहुत प्यार करता था। उसे डर था कि कहीं सुखिया महामारी की चपेट में ना आ जाए। उसे क्या डर था कि कहीं सुखिया को भी महामारी ना घेर ले। इसके बाद हमारा तीसरा प्रश्न आता है, सुखिया ने अपने पिता से देवी के प्रसाद का फूल क्यों मांगा? सुखिया महामारी की चपेट में आ चुकी थी और महामारी के कारण उसकी आवाज़ बहुत कमज़ोर हो गई थी। उसके शरीर के अंग शिथिल पड़ गए थे और उसे लगा कि उसकी मृत्यु निकट है और वह आशा कर रही थी कि प्रसाद से ठीक हो जाएगा। इस कारण से उसने देवी का फूल मांगा था प्रसाद का। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखो, मंदिर की भव्यता और सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में करना है। तो यहाँ पर ये वर्णन किया गया है। देवी का विशाल मंदिर ऊंचे पर्वत की चोटी पर स्थित था और यह मंदिर बहुत बड़ा था। मंदिर की चोटी पर सुंदर सुनहरा कलश लगा हुआ था जो सूर्य की किरणें पड़ने से कमल की तरह चमक उठता था। वहाँ का वातावरण धूप दीप के कारण सुगंधित भी था। अंदर भक्तगण भक्तगण जो थे मधुर स्वर में देवी का गुणगान कर रहे थे। मधुर मधुर स्वर में वो माता की प्रेयर भी कर रहे थे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न आता है, प्रश्न नंबर पाँच। तो न्यायालय द्वारा सुखिया के पिता को क्यों दंडित किया गया?
न्यायालय द्वारा सुखिया के पिता को इसलिए दंडित किया गया, यहाँ देखो आप इसमें, क्योंकि वह अछूत होकर भी देवी के मंदिर में प्रवेश कर गया था। अपवित्र तथा देवी का अपमान करने के कारण उसे दंडित किया गया। उसके बाद हमारा प्रश्न नंबर छः आता है, भक्तों द्वारा सुखिया के पिता के साथ किए गए इस व्यवहार को आप किस तरह से देखते हैं? भक्तों द्वारा सुखिया के पिता का अपमान और मारपीट करना उनकी संकीर्ण मानसिकता और अमानवीय व्यवहार का प्रतीक है। उनका ऐसा कार्य समाज की समरसता और सौहार्द को नष्ट करने वाला है। समाज में जो अच्छा व्यवहार होना चाहिए उसको नष्ट कर रहा है। इससे लोगों में तनाव उत्पन्न होता है और ऐसा व्यवहार हमेशा निंदनीय है, यानी इसकी निंदा करनी चाहिए, इसकी बुराई करनी चाहिए। हमें किसी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए जैसा कि कविता में उन्होंने किया था। लोगों ने सुखिया के पिता के साथ मिसबिहेव जो किया था वो नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, माता के भक्तों ने सुखिया के पिता के साथ कैसा व्यवहार किया? कैसा व्यवहार किया? उन्होंने माता के भक्त जो माता के गुणगान में लीन थे, उनमें से एक की दृष्टि माता के प्रसाद के फूल को लेकर के जाते हुए सुखिया के पिता पर पड़ी और उसने आवाज़ दी कि यह अछूत कैसे अंदर आ गया, इसे पकड़ लो। फिर क्या था, माता के अन्य भक्त भी उसके पास आए और कोई बात सुने बिना उसे ज़मीन पर गिरा करके मारने लगे। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि पिता अपनी बच्ची को माता के प्रसाद का फूल क्यों नहीं दे सका? उत्तर है, पिता जब मंदिर से देवी के प्रसाद का फूल लेकर बाहर आने वाला था तभी कुछ स्वर्ण भक्तों की दृष्टि उस पर गई। उन्होंने अछूत कहकर उसे मारा पीटा और न्यायालय ले गए। उसे सात दिन का कारावास दिया गया। इस बीच उसकी बेटी इस दुनिया से जा चुकी थी और उसकी बेटी को प्रसाद का फूल भी नहीं मिला। उसके बाद हमारा प्रश्न आता है, प्रश्न नंबर नौ, सुखिया का पिता किस सामाजिक बुराई का शिकार हुआ? सुखिया का पिता उस वर्ग से संबंधित था जिसे समाज के कुछ लोग अछूत कहते हैं। इस कारण वह छुआछूत जैसी सामाजिक बुराई का शिकार हो गया। अछूत होने के कारण उसे मंदिर को अपवित्र करने और देवी का अपमान करने का आरोप लगा करके पीटा गया और उसे सात दिन की जेल की सजा भी सुनाई गई।
उसके बाद हमारा प्रश्न आता है प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस में एक फूल की चाह कविता की प्रासंगिकता लिखो कि किस तरह से यह प्रासंगिक है, कैसे हमारा समाज होता था। प्राचीन समय से ही भारतीय समाज वर्गों में बटा हुआ है। आपने भी देखा होगा कि पुराने समय में यह वर्गों में बटा हुआ था। यहाँ समाज के एक वर्ग द्वारा स्वयं को उच्च और दूसरे को निम्न समझा जाता है। इस वर्ग का देवालयों में यानी मंदिर में प्रवेश वर्जित होता है, मना होता है, जो सरासर गलत है। क्या है? सरासर गलत है। सुखिया का पिता भी जाति पाति की बुराई का शिकार हुआ। यह कविता हम सभी को समान समझने, ऊंच नीच, छुआछूत आदि बुराइयों को नष्ट करने की प्रेरणा भी देती है। यह कविता पूर्णतया प्रासंगिक है, यानी कि जो लिखा गया है वह सत्य है। आज के हमारे प्रश्न जो थे लघु उत्तर प्रश्न, नेक्स्ट हम अपने वीडियो में करेंगे दीर्घ उत्तर के प्रश्न। आप चाहो तो यहाँ से दीर्घ उत्तर वाले प्रश्न नोट डाउन कर सकते हो। इसमें दो प्रश्न आज हम लेकर के चल रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न के लिए नेक्स्ट हम वीडियो देखेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए चैनल को। Thank you for watching.